नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 29 दिसंबर 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे डिटेल से। सबसे पहले इंडिया का Two front war challenge, दूसरे नंबर पे बेल रिफॉर्म्स और तीसरे नंबर पे अफगानिस्तान पीस प्रोसेस। ये क्वेश्चन है जो आपको अटेम्प्ट करना है। क्या आपको लगता है two front war is real possibility? इसके अलावा दूसरा पार्ट, इंडिया को क्या स्टेप्स लेने चाहिए इस Two front war situation को टैकल करने के लिए? 250 वर्ड्स में आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। First important article two front war situation से संबंधित है। आप जीएस पेपर 3 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। सबसे पहले आप एक बात बताइए, Two front war situation का क्या मतलब है? सिंपल, मान लीजिए एक तरफ इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर और दूसरी तरफ इंडिया चाइना बॉर्डर, दोनों बॉर्डर्स पर यानी दोनों फ्रंट्स पर एक साथ इंडिया की लड़ाई स्टार्ट हो जाती है, तो ये सिचुएशन है Two front war situation. इस आर्टिकल में हम ये सारे एस्पेक्ट्स कवर करेंगे। देखो, कुछ समय पहले तक जब भी Two front war situation की बात आती ना, तो एक तरफ पॉलिटिकल क्लास और दूसरी तरफ इंडियन मिलिट्री, दोनों के ओपिनियंस में डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। जहां एक तरफ इंडियन मिलिट्री का यह मानना था कि भैया चाइना और पाकिस्तान के बीच, चाइना और पाकिस्तान की मिलिट्री के बीच कोल्यूजन जो है वो एक रियल थ्रेट है, रियल पॉसिबिलिटी है, तो इंडिया के पास कैपेबिलिटी होनी चाहिए इस कोल्यूजन का, मतलब दोनों देशों की मिलिट्री का एक साथ सामना करने के लिए इंडिया के पास ऐसी कैपेबिलिटी होनी चाहिए। लेकिन पॉलिटिकल क्लास का यह मानना था, अरे नहीं नहीं नहीं, चाइना के साथ हमारी लड़ाई नहीं हो सकती, चाइना के साथ हमारे इकोनॉमिक टाइज हैं, डिप्लोमेटिक टाइज हैं, और अभी से लेके पास्ट में आप अगर देखोगे तो जब भी इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई हुई है तो बीच में चाइना ने इंटरवेंशन नहीं किया है। तो ये Two front war situation की जो आप बात कर रहे हो ना, ये पॉसिबल नहीं है। आप ऐवें ही बोल रहे हो क्योंकि आपको रिसोर्सेज चाहिए ज़्यादा, तो डरा के आप ज़्यादा रिसोर्सेज लेना चाहते हो, आप ज़्यादा बजट एलोकेट करवाना चाहते हो डिफेंस नीड्स के लिए। तो ये पॉलिटिकल क्लास का मानना था। लेकिन देखो, इस साल जून में जो गलवान वैली की घटना हुई उसके बाद सोच में बदलाव आया है। पहले इंडियन मिलिट्री का यह मानना था कि अल्दो चाइना हमारा ज्यादा पावरफुल दुश्मन है, बट चाइना के साथ कन्वेंशनल कन्फ्लिक्ट की संभावना बहुत कम है। जैसे 1965 में पाकिस्तान और इंडिया के बीच वार हुआ था, या फिर 71 में हुआ था, या फिर कारगिल में हुआ था, ऐसा कन्फ्लिक्ट चाइना के साथ पैदा होने की संभावना कम है। लेकिन पाकिस्तान के साथ कन्वेंशनल कन्फ्लिक्ट फिर से हो सकता है। ऐसा हो सकता है कि पाकिस्तान टेररिज्म को प्रमोट कर ही रहा है, कोई मेजर आतंकवादी हमला हो इंडिया में और इसका जवाब इंडिया के द्वारा दिया जाए और वेस्टर्न फ्रंट पर पाकिस्तान के साथ कन्वेंशनल वार स्टार्ट हो जाए, ऐसी पॉसिबिलिटी तो इंडियन मिलिट्री को लगती थी। लेकिन इस साल जून में जो लद्दाख में गलवान वैली की घटना हुई, काफी वायलेंस हुआ, इंडिया के 20 जवान शहीद हो गए और चाइना के साइड भी कैजुअलिटीज हुई। तब से लेके अभी तक बॉर्डर पर टेंशन्स हैं, काफी राउंड्स की बातचीत हो चुकी है, अभी भी कोई सॉल्यूशन नहीं निकल सका है किस प्रकार से अप्रैल से पहले की जो सिचुएशन थी उसको रिस्टोर किया जाए। मतलब सिचुएशन अभी भी काफी ज्यादा चिंताजनक है। देखो अभी अगर मान लीजिए कोई सॉल्यूशन निकल भी आता है, ये जो करंट कन्फ्लिक्ट चल रहा है ये सोल्व भी हो जाता है, लेकिन चाइना को लेके जो सोच है वो अब बदल चुकी है। और देखो ये तब हुआ है जब इवन दूसरे फ्रंट पर यानी इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर पर भी सीज फायर एग्रीमेंट का वायलेशन काफी ज्यादा हो रहा है। 2017 से लेकर 2019 के बीच सीज फायर एग्रीमेंट का वायलेशन 4 गुना ज्यादा हुआ। और जहां देखो एक तरफ इंडिया चाइना बॉर्डर पर टेंशन हैं, दूसरी तरफ ऐसी भी मीडिया रिपोर्ट्स सामने आई कि गिलगिट बाल्टिस्तान में पाकिस्तान ने अपने ट्रूप्स की संख्या को इंक्रीज कर दिया है। 20,000 ज्यादा ट्रूप्स को डिप्लॉय किया गया है पाकिस्तान के द्वारा गिलगिट बाल्टिस्तान रीजन में। इसके बाद बात आती है चाइना और पाकिस्तान के बीच मिलिट्री लिंक्स की। देखो वैसे तो चाइना और पाकिस्तान के बीच जो रिश्ता है इसमें नया कुछ नहीं है। इवन ऐसी ऐसी बातें बोली गई हैं कि पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है वो शहद से मीठी है, माउंट एवरेस्ट से ऊंची है, समुद्र से गहरी है, ये सब बातें भी बोली गई हैं। लेकिन इसके इम्प्लीकेशंस अब सीरियस लगने लगे हैं, क्योंकि आज के समय में देखो पाकिस्तान चाइना का एक प्रकार से प्रोटेक्टोरेट स्टेट सा बन गया है। मतलब ऐसा कोई ऑफिशियल एग्रीमेंट इनके बीच में नहीं साइन हुआ है, लेकिन जैसा लिंक्स देखने को मिल रहा है उससे लगता है जैसे किसी समय में सिक्किम इंडिया का प्रोटेक्टोरेट स्टेट था, उसी प्रकार से आज के समय में चाइना आपको पता है कितना पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहा है। सीपैक, चाइना का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है पाकिस्तान के ऊपर। पाकिस्तान जितने हथियार इंपोर्ट करता है 73% तो अकेले चाइना से करता है। और पाकिस्तान चाइना पाकिस्तान को हमेशा ऐसे देश के रूप में देखता आया है जिसकी सहायता से इंडिया को कंटेन किया जा सकता है साउथ एशिया में। अगर देखो इंडिया पाकिस्तान का आपस में बॉर्डर टच ना होता ना, तो शायद चाइना पाकिस्तान को इतनी अहमियत नहीं देता, क्योंकि शुरुआत में चाइना इंडिया से इनसिक्योर फील करता था। चाइना को लगता था कि इंडिया से शायद खतरा है, और इवन नैम से पहले तो इंडिया एक लीडरशिप रोल अख्तियार भी कर रहा था। तो चाइना को उस समय लगा क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की आपस में नहीं बनती तो दुश्मन का दुश्मन दोस्त, उसी कहावत पर चलते हुए पाकिस्तान के साथ संबंध मजबूत करने चाइना ने स्टार्ट किए, और आज के समय में पाकिस्तान चाइना के संबंध काफी ज्यादा मजबूत हैं।
तो देखो ऐसी सिचुएशन में इंडिया को रेडी रहना चाहिए Two front war situation के लिए। इंडिया को एनालाइज करना चाहिए इस पूरी सिचुएशन को और ऐसी कैपेबिलिटी डेवलप करनी चाहिए कि कल को अगर Two front war स्टार्ट हो जाता है तो उसका सामना किया जा सके। अब देखो वैसे नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी उठता है, अगर मान लीजिए Two front war स्टार्ट हो गया तो मेन चैलेंजर कौन होगा? ऑफ कोर्स देखो मेन चैलेंजर तो चाइना ही होगा। ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान, मान लीजिए इंडिया चाइना का वार स्टार्ट हो जाता है तो ऐसी सिचुएशन में पाकिस्तान इस सिचुएशन का फायदा उठाने की कोशिश करेगा, लेकिन पाकिस्तान फुल फ्लैज वार नहीं स्टार्ट करेगा वेस्टर्न फ्रंट पर, क्योंकि पाकिस्तान को यह लगेगा अगर फुल फ्लैज वार स्टार्ट हो जाता है, एक तो देखो इंटरनेशनल कम्युनिटी की सिंपैथी जुड़ जाएगी इंडिया के साथ में कि देखो दोनों फ्रंट्स पर दो देशों ने मिलकर इंडिया को घेर लिया है। यह गलती पाकिस्तान नहीं करेगा कि वेस्टर्न फ्रंट पर भी एक फुल फ्लैज वार स्टार्ट कर दिया जाए। पाकिस्तान हाइब्रिड वार स्टार्ट कर देगा, जैसे देखो कारगिल में किया था कि अपने कुछ घुसपैठिए भेज दिए, मतलब पाकिस्तानी आर्मी के जवान आए थे कश्मीर में और उन्होंने कुछ चोटियों पर कब्जा कर लिया था और ये दिखाने की कोशिश की थी कि ये कश्मीर के लोग हैं, कश्मीर के लोगों का ये आर्म्ड रिबेलियन है। इवन 1965 के वार में भी पाकिस्तान ने इसी प्रकार की कोशिश की थी ऑपरेशन गिब्राल्टर की सहायता से। तो वैसी ही कोशिश पाकिस्तान एक बार फिर कर सकता है अगर चाइना के साथ वार स्टार्ट हो जाता है। और देखो फुल फ्लेज वार पाकिस्तान इसलिए भी नहीं स्टार्ट करेगा इंडिया के साथ में क्योंकि फिर तो इंडिया को और ज़्यादा दीवार के पास पुश करने वाली बात होगी, इंडिया को घेरने वाली बात होगी, क्योंकि इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स भी हैं। तो पाकिस्तान को पता है अगर इंडिया को बहुत ज़्यादा पुश किया गया तो फिर न्यूक्लियर वार स्टार्ट होने की भी संभावना पैदा हो जाएगी। मतलब तीन देशों के बीच वार चल रहा है और इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, पाकिस्तान के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं, चाइना के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स हैं। ये तो कोई भी देश नहीं चाहेगा कि ये तीन देश आपस में लड़े जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। तो पाकिस्तान लो रिस्क ऑप्शन को प्रेफर करेगा कि हाइब्रिड वार स्टार्ट करना इंडिया के अगेंस्ट। अब बात करते हैं नेक्स्ट, इंडिया के लिए क्या डिलेमाज होंगे इस सिचुएशन में। डिलेमा देखो वो सिचुएशन होती है जब आपको दो या दो से अधिक अल्टरनेटिव्स के बीच एक को चूज करना पड़ता है और ये डिफिकल्ट डिसीजन होता है, मतलब एक अल्टरनेटिव को चूज करना और बाकियों को इग्नोर करना, क्योंकि उनको इग्नोर करना भी आपको महंगा पड़ सकता है, इसके भी कंसिक्वेंसेस आपको भुगतने पड़ेंगे। जैसे कल हमने आर्टिकल डिस्कस किया था, आपको याद होगा कि वैक्सीन लिमिटेड है, पहले वैक्सीन किसको देनी चाहिए? राइटर ये कह रहे थे कि यूथ को देनी चाहिए, यूथ ज़्यादा स्प्रेड करते हैं वायरस और जो ओल्डर सिटीजन्स हैं वो तो घर पर रहते हैं, उनका सोशल इंटरेक्शन कम होता है, लेकिन ओल्डर सिटीजन्स को खतरा ज़्यादा है इस कोविड नाइन्टीन से।
तो यहाँ पे मतलब इतना स्ट्रॉन्ग एग्जाम्पल तो नहीं है एथिकल डिलेमा का, लेकिन एग्जाम्पल है एथिकल डिलेमा का कि किसे चूज किया जाए, यूथ को चूज किया जाए वैक्सीनेशन के लिए, अगर उनको चूज किया जाएगा तो शायद महामारी जल्दी खत्म हो जाएगी, या फिर ओल्डर सिटीजन्स को किया जाए क्योंकि वो ज़्यादा इनसिक्योर हैं कोविड नाइन्टीन से। तो ये एग्जाम्पल हमने डिस्कस किया एथिकल डिलेमा का। तो डायलेमा का मतलब आप समझ गए। तो अब Two front war situation अगर पैदा हो जाती है तो इंडिया के सामने क्या डिलेमास होंगे? डिलेमास देखो दो होंगे, एक रिसोर्सेज से संबंधित, दूसरा स्ट्रेटजी से संबंधित। रिसोर्सेज से संबंधित डिलेमा यह होगा कि कौन से फ्रंट पर ज्यादा रिसोर्सेज को डिवोट किया जाए, मतलब ज्यादा रिसोर्सेज कौन से बॉर्डर पर लगाए जाएं। देखो इंडिया की मिलिट्री के पास इतने ज्यादा रिसोर्सेज नहीं है, बहुत कमी है। एशले जे टेलिस ने इन्होंने एक आर्टिकल लिखा था 2016 में, इन्होंने कहा था कि अगर देखो Two front war situation पैदा हो जाती है ना, तो इंडिया को इस सिचुएशन को टैकल करने के लिए 60 कॉम्बैट स्क्वाड्रन्स चाहिए इंडियन एयरफोर्स की। क्या इंडिया के पास इतनी कॉम्बैट स्क्वाड्रन्स हैं एयरफोर्स की? नहीं नहीं नहीं, इतनी नहीं है। कितनी है? सिर्फ 30, मतलब दोगुनी चाहिए। अभी 30 हैं, 60 चाहिए। तो ये तो प्रैक्टिकल नहीं है, ना ही फिजिबल है कि एकदम से आप कॉम्बैट स्क्वाड्रन्स को डबल कर दो, बहुत पैसा एलोकेट करना पड़ेगा डबल करने के लिए, और फिजिबल नहीं, फिजिबल भी नहीं है। फिजिबल क्यों नहीं है आपको तो पता ही है ना, इकोनॉमिक सिचुएशन कितनी खराब है। क्या सरकार अभी के समय में इतना ज़्यादा बजट एलोकेट कर सकती है मिलिट्री के लिए? नहीं कर सकती। और वैसे देखो जब भी कैपेसिटी बिल्डिंग की बात आती है ना, तो हम एयरक्राफ्ट की बात करते हैं, शिप्स की बात करते हैं, टैंक्स की बात करते हैं, लेकिन फ्यूचर टेक्नोलॉजीज की बात हम नहीं करते, जैसे robotics, artificial intelligence, cyber, electronics warfare. देखो अगले जो वार्स है ना, इन्हीं टेक्नोलॉजीज की सहायता से लड़े जाएंगे। आपको याद होगा हमने एक आर्टिकल डिस्कस किया था अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच। ऐसा युद्ध नहीं हुआ जैसा कन्वेंशनली होता है, जैसा इंडिया पाकिस्तान के बीच होते थे आमने सामने की लड़ाई। ड्रोन की लड़ाई थी मेनली। अजरबैजान के पास ड्रोन्स थे जो टर्की ने अजरबैजान को सप्लाई किए थे, और आर्मेनिया के पास ऐसे ड्रोन्स थे नहीं। तो आर्मेनिया के फोर्सेस का मनोबल इतना ज़्यादा डाउन हो गया, उनको पता ही नहीं लग रहा था लड़ना किससे है। ऊपर से ड्रोन आता, बम गिराता, बहुत नुकसान कर दिया ड्रोन्स ने आर्मेनिया की आर्मी का। तो आखिर में आर्मेनिया को हार माननी पड़ी। तो देखो इंडिया चाइना के बीच में अगर युद्ध हो जाता है तो चाइना भारी भरकम टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करने वाला है। इंडिया को तैयार रहना चाहिए इस सिचुएशन के लिए। इंडिया को भी इन लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पर फोकस करना चाहिए, जैसे robotics, artificial intelligence, cyber, electronic warfare.
तो रिसोर्सेज से संबंधित डिलेमा देखो यही है कि प्राइमरी फ्रंट पर, मान लीजिए प्राइमरी फ्रंट चाइना के साथ में है, तो इस फ्रंट पर कितने रिसोर्सेज एलोकेट किए जाएं। रिसोर्सेज ऑलरेडी कम है जैसा हमने डिस्कस किया, तो कितने रिसोर्सेज भेजे जाएं प्राइमरी फ्रंट पर। और अगर देखो ज्यादातर रिसोर्सेज प्राइमरी फ्रंट पर भेज दिए जाते हैं तो secondary front, for example India Pakistan का फ्रंट, वहां पर क्या स्ट्रेटेजी होगी। और यहीं से निकल के आता है सेकंड डिलेमा, क्योंकि देखो जैसा हमने डिस्कस किया कि पाकिस्तान शायद फुल फ्लेज वार स्टार्ट ना करे, पाकिस्तान हाइब्रिड वार स्टार्ट कर सकता है। तो इस हाइब्रिड वार को टैकल करने में इंडिया की क्या रणनीति होगी। अगर देखो इंडिया की अप्रोच डिफेंसिव रहती है पाकिस्तान के इस हाइब्रिड वार के खिलाफ, तो फिर पाकिस्तान और ज्यादा सोचेगा कि इंडिया कमजोर है, और ज्यादा इंडिया से हम रिवेंज ले सकते हैं, मतलब पाकिस्तान फिर और ज्यादा एग्रेसिव हो जाएगा। तो इंडिया डिफेंसिव नहीं हो सकता, इंडिया को एग्रेसिव होना ही होगा। और अगर इंडिया ज्यादा एग्रेसिव होता है पाकिस्तान के साथ तो फिर ज्यादा रिसोर्सेज की आवश्यकता है, जबकि ज्यादा रिसोर्सेज दूसरी तरफ लगा रखे हैं चाइना की तरफ। तो ये तो डिलेमा सामने आएगा इंडिया के। तो इन डिलेमास को पहले से, इन डिलेमा से निपटने से पहले से इंडियन मिलिट्री को रणनीति तैयार रखनी चाहिए। अब सजेशंस की बात की जाती है। देखो डिप्लोमेसी के संदर्भ में पहला सजेशन राइटर देते हैं, वो कहते हैं अगर देखो Two front war situation पैदा हो जाती है तो डिप्लोमेसी का अहम रोल होगा, क्योंकि साउथ एशिया में इंडिया को कंटेन करने की कोशिश करेगा चाइना, मतलब नेपाल, श्रीलंका, इन इनको भी अपने पाले में चाइना करने की कोशिश करेगा ताकि इस पूरे रीजन में इंडिया को अलग थलग किया जा सके और वर्ल्ड में दिखाया जा सके कि देखो इंडिया ही गलत है, सभी देशों की इंडिया के साथ नहीं बनती है। तो गवर्नमेंट के सामने एक बड़ा चैलेंज ये है, ना सिर्फ साउथ एशियन कंट्रीज के साथ रिलेशन इंप्रूव किए जाएं, एटलीस्ट जब Two front war की सिचुएशन पैदा होती है तो ये नेपाल, श्रीलंका जैसे देश ये न्यूट्रल पोजीशन ले, अगर इंडिया का साथ ना भी दें, मतलब इंडिया का साथ दें ये तो बहुत ही अच्छा होगा, लेकिन कम से कम न्यूट्रल रहें। इवन जो हमारे एक्सटेंडेड नेबरहुड में कंट्रीज हैं जैसे ईरान, इनके साथ भी अब इंडिया को रिलेशंस मजबूत बनाने चाहिए। ट्रंप के कार्यकाल में तो ईरान के साथ रिलेशंस काफ़ी खराब हो गए थे, लेकिन बाइडन के आने के बाद अब इंडिया के पास मौका है ईरान के साथ रिलेशंस को इंप्रूव करने का। इसके बाद रशिया की बात करें, इंडिया को देखो ये ध्यान देना चाहिए कि यूएस के साथ इंडिया की जो बढ़ती दोस्ती है, बढ़ती नजदीकियां हैं, वो रशिया की कोस्ट पर ना हो। ऐसा नहीं कि रशिया के साथ आपके रिलेशंस खराब होते गए, यूएसए के साथ मजबूत होते गए, नहीं, रशिया के साथ आपके रिलेशंस ठीक ठाक होने चाहिए, क्योंकि अगर Two front war situation पैदा होती है तो रशिया एक भूमिका निभा सकता है इस सिचुएशन को न्यूट्रलाइज करने में। रशिया एक इफेक्टिव मीडिएटर की भूमिका ऐसी सिचुएशन में निभा सकता है। क्वाड की बात करें, क्वाड तो मजबूत हुआ है देखो पिछले कुछ महीनों में, खास करके कोविड नाइन्टीन आने के बाद, तो क्वाड की सहायता से मैरीटाइम डोमेन में इंडिया इन दोनों देशों को काउंटर करने की सोच सकता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएसए इन देशों का साथ अगर इंडिया को मिलेगा तो फिर मैरीटाइम डोमेन में इंडिया चाइना और पाकिस्तान का सामना कर सकता है। इसके बाद सजेशन है पॉलिटिकल विल से संबंधित। देखो, अगर वेस्टर्न फ्रंट पर प्रेशर को कम करना है तो इसके लिए पॉलिटिकल विल चाहिए। वेस्टर्न फ्रंट मतलब इंडिया पाकिस्तान का फ्रंट। कश्मीर में पीस इस्टेब्लिश करनी होगी, ज़्यादा डेमोक्रेसी वहां पे लानी होगी। और अभी जैसे इंटरनेट स्लो चलता है, फोर जी नहीं है पूरी तरह से, ये इन सभी इश्यूज को टैकल करना होगा। और अगर देखो कश्मीर में शांति आती है तो पाकिस्तान के साथ भी इंडिया रिलेशंस इंप्रूव कर सकता है और पाकिस्तान को कन्विंस किया जा सकता है कि आप आतंकवाद को कम किया जाए। हालांकि ये थोड़ी आइडियल सी बात है, पा, पाकिस्तान को कन्विंस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन राइटर बोल रहे हैं तो लिखने के लिए है पॉइंट। इसके बाद नेक्स्ट सजेशन है close interaction with the political leadership. Military leadership की क्लोज इंटरेक्शन होनी चाहिए पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ, क्योंकि देखो अगर मिलिट्री के द्वारा कोई भी डॉक्ट्रिन प्रिपेयर किया जाता है Two front war situation से निपटने के लिए, अगर उसमें कोई पॉलिटिकल एम नहीं है या फिर पॉलिटिकल गाइडेंस नहीं है तो फिर वो डॉक्ट्रिन टिक नहीं सकेगा, फिर हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप उस डॉक्ट्रिन पर राजी नहीं होगी। तो इसलिए क्लोज इंटरेक्शन जरूरी है पॉलिटिकल लीडरशिप के बीच और मिलिट्री लीडरशिप के बीच। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया Two front war situation से संबंधित। चलते हैं आगे। Next article bail related issues के बारे में है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये सारे एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। देखो, वैसे तो जजेस के द्वारा बेल ग्रांट करना ये जजेस की डिस्क्रिशनरी पावर है, लेकिन जजेस को ये पावर काफ़ी ज़्यादा लिबरली इस्तेमाल करनी चाहिए, यानी ज़्यादातर लोगों को बेल दे देनी चाहिए। इवन सुप्रीम कोर्ट ने भी कंसिस्टेंटली इस बात को बार बार बोला है, bail is the rule, jail is an exception. Bail reject सिर्फ रेयर सिचुएशंस में होनी चाहिए, अदरवाइज बेल मिल जानी चाहिए। ऐसी बात सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बार बार बोली गई है। बेल का प्राइमरी पर्पस ये होता है कि जिस पर्सन को बेल दी गई है उसका कंप्लायंस इंश्योर किया जाए इन्वेस्टिगेशन में, और आगे ट्रायल में जब भी उस पर्सन की जिसके ऊपर चार्जेस हैं, मतलब एलिगेशंस हैं, वो पर्सन ट्रायल के दौरान जब भी कोर्ट में अपीयर होना हो तब अपीयर हो।
समझ गए? बट देखो काफी बार ऐसा होता नहीं है, मतलब जजेस इवन छोटे से छोटे केसेस के लिए भी बेल को रिजेक्ट कर देते हैं। बहुत ज़्यादा अपनी विम्स एंड फैंसीज के हिसाब से जजेस बेल एप्लीकेशंस को हैंडल करते हैं, बेल एप्लीकेशंस की सुनवाई करते हैं। जब कोई सेलिब्रिटी या फिर कोई फेमस पर्सन उसकी बेल एप्लीकेशन की बात आती है तभी इस पर चर्चा चलती है मीडिया में और लोगों का इंटरेस्ट जगता है कि जज के द्वारा बेल दी जाएगी या फिर नहीं दी जाएगी। लेकिन बेल रिफॉर्म्स की बात बहुत कम लोगों के द्वारा की जाती है। देखो बेल रिफॉर्म्स दो कैटेगरीज में आने चाहिए, एक जुडिशियल डिस्क्रिशन से संबंधित कैटेगरी में और दूसरा मॉनिटरी श्योरिटी बॉन्ड्स की कैटेगरी में। सबसे पहले बात करते हैं जुडिशियल डिस्क्रिशन की कैटेगरी में बेल रिफॉर्म्स किस प्रकार से आने चाहिए। देखो सबसे पहली बात यह है, जब किसी जज के द्वारा बेल एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया जाता है तो ये किसी इंडिविजुअल को जिसके ऊपर चार्जेस हैं उसको उसकी लिबर्टी से वंचित करने वाली बात है, क्योंकि चार्जेस अभी तक उस पर्सन पे साबित नहीं हुए हैं, सिर्फ चार्जेस हैं, सिर्फ एलिगेशंस हैं। अगर बाद में जाकर वो पर्सन बरी हो जाता है तो फिर जितने महीनों तक, जितने दिनों तक, जितने सालों तक उस पर्सन को जेल के अंदर बंद रखा गया, क्या उस टाइम को वापस लाया जा सकता है? नहीं लाया जा सकता। इसीलिए जब तक केस चल रहा है, जब तक ट्रायल चल रहा है, तो ज़्यादातर केसेस में बेल दे ही देनी चाहिए जजेस को। अगर हाँ कुछ बहुत ज़्यादा डर वाली बात है कि एक्यूज्ड जो हैं बाहर निकल के इन्वेस्टिगेशन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं या फिर जिसके साथ क्राइम किया गया है एक्यूज्ड के द्वारा उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश किया जा सकते हैं एक्यूज्ड के द्वारा, तो ऐसे केसेस में चलो बेल एप्लीकेशन रिजेक्ट की जा सकती है। लेकिन देखो बहुत बार ऐसा देखने को मिलता है, इवन छोटे से छोटे केसेस जैसा हमने डिस्कस किया, फॉर एग्जाम्पल छोटे छोटे जो एक्साइज ऑफेंसेस होते हैं उनके लिए भी रूटीनली बेल एप्लीकेशन को जज के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है। और देखो ज़्यादातर लोगों को जो गिरफ्तार किया जाता है एक्साइज लॉज के अंतर्गत वो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी के लोग होते हैं। इवन देखो इंडिया की जेलों में जितने लोग बंद हैं उसमें से दो तिहाई अंडर ट्रायल्स दलित कम्युनिटी से हैं, आदिवासी कम्युनिटी से हैं या फिर दूसरी बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटी से हैं। इनमें से ज़्यादातर को तो देखो छोटे छोटे क्राइम्स में गिरफ्तार किया गया होता है, लेकिन फिर भी बेल नहीं मिलती, वो जेल में ही बंद रहते हैं ट्रायल चलने के दौरान और कई कई सालों तक जेल में बंद रहते हैं। मतलब बहुत बार तो इवन आश्चर्यजनक रूप से ऐसे भी केसेस सामने आते हैं कि जिस क्राइम के लिए बंद किया गया है जेल में, मतलब ट्रायल चल रहा है, और अभी इतने ज़्यादा साल जेल में बिताए जा चुके हैं कि उस केस में अगर मैक्सिमम भी सज़ा हो जाती है, मान लीजिए मैक्सिमम सज़ा उस केस में हो सकती है दो साल, तो तीन साल हो गए एक्यूज्ड को जेल के अंदर, लेकिन ट्रायल अभी भी चल रहा है। तो आप बताइए बेल मिलनी चाहिए या फिर नहीं मिलनी चाहिए? और देखो कोविड नाइन्टीन के समय तो बेल एप्लीकेशंस की जो पेंडेंसी है वो और भी ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि कोर्ट्स ने अपनी फुल कैपेसिटी से काम किया नहीं, काफ़ी दिनों तक तो कोर्ट बंद रही, तो बेल एप्लीकेशंस जो हैं वो पेंडिंग होती गई होती गई। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने आदेश भी दिया था कि कोविड नाइन्टीन के समय प्रिजन्स को डीकंजेस्ट कर दिया जाए, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग जेल में बंद हैं जिनको माइनर क्राइम्स के लिए जेल में रखा गया है, केस चलता रहता है। तो ये हमने बात की जुडिशियल डिस्क्रिशन कैटेगरी में कौन-कौन से बेल संबंधित इश्यू सामने आते हैं। अब हम बात करते हैं मॉनिटरी श्योरिटी बॉन्ड्स के बारे में। देखो एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि आज़ादी की लड़ाई के दौरान जब हमारे लीडर्स को गिरफ्तार किया जाता था ब्रिटिशर्स के द्वारा, तो जब बेल पे छोड़ा जाता था तो बेल अमाउंट भरवाया जाता था। जैसे भगत सिंह को भी एक बार जब बेल मिली थी तो सिक्सटी थाउजेंड पता नहीं सेवेंटी थाउजेंड बहुत भारी मात्रा में अमाउंट जमा करवाया गया था और भगत सिंह के फादर ने ये दिया था। उस समय के साठ सत्तर हज़ार कितने ज़्यादा होते हैं। ये पैसा इसलिए लिया जाता था कि आगे मतलब केस चलता रहेगा, बेल मिल गई है तो फ्यूचर में ट्रायल के दौरान जब भी अपीयरेंसेस की आवश्यकता होगी एक्यूज्ड को आना पड़ेगा और एक्यूज्ड नहीं आएंगे तो फिर इस भारी भरकम अमाउंट को जब्त कर लिया जाएगा। तो एक्यूज्ड पैसे के जब्त होने के डर से आते थे फिर अपीयरेंसेस में जब भी आवश्यकता होती थी। वो सिस्टम देखो अभी भी चलता है, मतलब बेल जब मिलती है तो बॉन्ड भरना पड़ता है पैसों का, इवन काफ़ी बार श्योरिटी बॉन्ड भरना पड़ता है। श्योरिटी बॉन्ड क्या होता है, मान लीजिए ए को बेल, बेल मिल रही है एक लाख रुपए के बॉन्ड पर, तो श्योरिटी वो पर्सन होता है फॉर एग्जांपल बी जो गारंटी लेता है कि अगर ए फ्यूचर में कोर्ट अपीयरेंसेस में कोर्ट अपीयरेंसेस को कंप्लाई नहीं करता है, नहीं आता है केस के दौरान कोर्ट में, तो फिर बी उस अमाउंट को देगा। और इस केस में बी को अपनी प्रॉपर्टी भी दिखानी पड़ती है उतनी वैल्यू की कि देखो मेरे पास पैसे हैं, समझ गए। अदरवाइज मतलब अगर मैं पैसे ना दूं तो आप मेरी प्रॉपर्टी भी हड़प सकते हो, प्रॉपर्टी जब्त कर सकते हो। तो काफ़ी डिफिकल्ट ये हो जाता है गरीब लोगों के लिए। तो एग्जाम्पल दिया जाता है कि सबऑर्डिनेट्स के द्वारा कई बार बोल बेल अमाउंट रखा जाता है मिनिमम दस हज़ार रुपये इवन पैटी ऑफेंसेस के लिए, जिसमें सज़ा तीन साल से कम होती है। इवन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ये तो देखो काफ़ी काफ़ी बेल अमाउंट रखते हैं बेल देने के लिए। इसके बाद आर्टिकल में बोला जाता है, देखो सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के द्वारा कहा जाता है हमारे देश में रूरल लैंडलेसनेस 57% है, यानी ज़्यादातर लोगों के पास लैंड नहीं है, और ये ज़्यादा है दलित और आदिवासी कम्युनिटी में। 57% इंडियंस ऐसे हैं जो एक महीने में दस हज़ार रुपये से कम कमाते हैं। तो फिर ऐसी सिचुएशन में क्या ये इनजस्टिस नहीं होगा कि बेल अमाउंट इतना इतना रख दिया जाता है बेल के लिए? ये भी एक मेजर रीज़न है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जेल में ही रहते हैं, क्योंकि वो ये अमाउंट दे नहीं पाते, मतलब इतने अमाउंट का बॉन्ड नहीं भर पाते बेल प्राप्त करने के लिए। इवन काफ़ी बार लोन लेके बेल प्राप्त भी कर ली जाती है तो वो कर्ज के बोझ तले फिर दब जाते हैं इसके बाद। और इवन मिडिल मैन का एक पूरा बिजनेस भी इमर्ज होके आया है इन हाई बेल अमाउंट्स के कारण। मिडिल मैन क्या करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं ऐसी सिचुएशन में जब बेल के लिए पैसे देने की बारी आती है। लेकिन इस पूरे सिस्टम में रिफॉर्म्स लाने की मांग नहीं उठती इतनी ज़्यादा, मीडिया भी इन रिफॉर्म्स को डिस्कस नहीं करता। वैसे देखो कितना सोचने की बात है ना, मीडिया को ये सब इश्यूज उठाने चाहिए। मतलब एक्चुअल में अगर कोई जेन्युइन पर्सन सफ़र कर रहा है तो ये इश्यूज मीडिया को ज़्यादा उठाने चाहिए। उन इश्यूज को आप छोड़ दीजिए जहां पे किसी ने रेप किया है या फिर काफ़ी गंभीर क्राइम किया है, उनको तो मतलब एकदम से बेल नहीं मिलनी चाहिए, इसीलिए जजेस को डिस्क्रिशनरी पावर दी गई है। लेकिन रूटीन के जो क्राइम्स हैं, मतलब जो पैटी क्राइम्स हैं, उनके लिए बेल मिल जानी चाहिए, लेकिन इतना ज़्यादा सिस्टम में कमियां हैं लेकिन कोई हाईलाइट नहीं करता। वैसे देखो प्रोविज़न ये भी है कि एक्यूज्ड को बेल दी दी जाए पर्सनल बॉन्ड के आधार पर विदाउट श्योरिटीज, मतलब जिस पर्सन को बेल दी जानी है वो उसको पर्सनल बॉन्ड पे बेल दे दी जाए बिना किसी मॉनेटरी अमाउंट के। फॉर एग्जाम्पल कोई पर्सन है ए, उसको बोल दिया जाए कि आप पर्सनल बॉन्ड भरिए इतने रुपए का। इसका मतलब ये है कि अगर ये पर्सन कोर्ट में नहीं आता है तो बाद में ये एक लाख रुपए दे देगा, कोई पैसा अभी नहीं लिया जा रहा है, कोई श्योरिटी नहीं ली जा रही है, बस पर्सनल बॉन्ड पे छोड़ दिया गया। लेकिन ये रेयरली ऐसा होता है किसी को पर्सनल बॉन्ड पे छोड़ा जाता है। इसके बाद वे फॉरवर्ड में कहा जाता है, देखो बहुत बार लोअर कोर्ट्स और हाई कोर्ट के जजेस काफ़ी हायर अमाउंट मांग लेते हैं बेल के लिए, जिसे फुलफिल करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अपेक्स कोर्ट के द्वारा यानी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई देखरेख नहीं की जाती ऐसे मामलों में। होना तो ये चाहिए अगर लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट कुछ गलती करते हैं, मतलब जजेस कुछ गलती करते हैं, तो उनकी अकाउंटेबिलिटी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा फिक्स की जाए, लेकिन नहीं, ऐसा बहुत ही रेयर देखने को मिलता है। कभी कभार सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लताड़ बेशक लगा दी जाती है, लेकिन कुछ खास एक्शन नहीं लिया जाता। 1978 में सुप्रीम कोर्ट ने Motiram versus state of Madhya Pradesh case में कहा था, इस केस की सुनवाई की जा रही थी जस्टिस वी आर कृष्णा अय्यर के द्वारा, तो उन्होंने कहा था कि बहुत ज़्यादा हाई श्योरिटीज मांगना बेल के लिए ये ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है।
वैसे देखो, कोर्ट को श्योरिटी अमाउंट डिटरमाइन करना चाहिए काफ़ी सारे फैक्टर्स ध्यान में रखते हुए, जैसे एक्यूज्ड पर्सन की सोशो इकोनॉमिक पोजीशन कैसे है। Centre for Law and Policy Research की एक रिपोर्ट के अनुसार एक चेकलिस्ट बनानी जरूरी है। जब भी जज को किसी बेल एप्लीकेशन को सुनना हो तो उस चेकलिस्ट को कंसीडर करें कि हाँ ये कंडीशन फुलफिल हो रही है, ये फुलफिल हो रही है, ये फुलफिल हो रही है, तो चेकलिस्ट के अनुसार बेल दी जाए और जजेस की जो डिस्क्रिशनरी पावर है वो कम से कम की जाए। ऐसा रिकमेंड किया गया है Centre for Law and Policy Research के द्वारा। बट देखो, ये भी एक सच्चाई है, हमारे समाज में कास्टिज्म, क्लासिज्म ये काफ़ी ज़्यादा है और काफ़ी बार ये जो इश्यूज हैं वो जुडिशियल डिसीजंस में भी हावी हो जाते हैं। तो अगर आपने चेकलिस्ट का सिस्टम अपना भी लिया तो भी कास्टिज्म, क्लासिज्म जुडिशियल डिसीजंस में हावी रहेगा। तो इसलिए इस केस में जो बातें बोली गई थी 1978 के, उन बातों को ध्यान में रखते हुए अब सरकार को और सुप्रीम कोर्ट को रिफॉर्म्स लाने चाहिए बेल इश्यूज से संबंधित। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल अफगानिस्तान में पीस इस्टेब्लिश करने से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? देखो, अगले हफ्ते दोहा में नेक्स्ट राउंड ऑफ बातचीत स्टार्ट होगी अफगान गवर्नमेंट के बीच और तालिबान के बीच। तीन महीने पहले पहली बार बातचीत हुई थी, लेकिन अभी तक सिर्फ इश्यूज डिसाइड हुए हैं जिनको लेके बातचीत स्टार्ट होगी अगले हफ्ते। देखो, एक चिंता की बात यह है कि वायलेंस अभी भी अफगानिस्तान में कम होने का नाम नहीं ले रहा है। मीडिया प्रोफेशनल्स की काफ़ी सारी टारगेट किलिंग्स हुई हैं पिछले कुछ महीनों में, जैसे 10 दिसंबर को मलाला माईवांड, ये टीवी होस्ट हैं, इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई जब वो अपने ड्राइवर के साथ थी। इससे दो हफ्ते पहले रहमतुल्लाह निकजाद, ये फ्रीलांसर फोटोग्राफर हैं, इनको भी मार दिया गया गजनी में। हालांकि तालिबान ने डिनाई किया कि इन हत्याओं में हमारा कोई भी रोल नहीं है, बट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने कहा कि वो इंसर्जेंट्स जिन्होंने अपने रूल के दौरान, फॉर एग्जांपल तालिबान, क्योंकि तालिबान ने रूल किया था नाइन्टीज़ में, तो इशारा तालिबान की तरफ था अफगानिस्तान के गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का कि जिन्होंने अपने रूल के दौरान टीवी को बैन कर दिया, प्रिंट और रेडियो को अपने प्रोपेगेंडा प्लेटफॉर्म के तौर पर इस्तेमाल किया, वही लोग जिम्मेदार हैं मीडिया प्रोफेशनल्स के ऊपर अटैक के लिए। देखो, पीस टॉक्स जो हैं ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। यूएस की यहां पे एक बड़ी गलती है। यूएस ने तालिबान के साथ डील साइन कर ली विदाउट ज्यादा कंसेशंस लिए। यूएस को तालिबान को मजबूर करना चाहिए था कि बातचीत तभी होगी, पीस एग्रीमेंट तभी साइन होगा अगर आप सीज फायर एग्रीमेंट साइन करते हो, लेकिन ऐसा कोई कंसेशन यूएसए ने तालिबान से नहीं लिया और बिना ऐसा कोई कंसेशन लिए तालिबान सॉरी अफगानिस्तान को छोड़ने के लिए यूएसए तैयार हो गया।
देखो, जब 2019 में इलेक्शन रिजल्ट्स आए, 2019 के इलेक्शन रिजल्ट्स आए तो दो लोगों ने इलेक्शन लड़ा था, प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स दो थे, एक अशरफ गनी, दूसरा अब्दुल्ला अब्दुल्ला। अब्दुल्ला अब्दुल्ला हालांकि इलेक्शन हार गए थे, लेकिन कुछ समय के लिए उन्होंने पैरेलल गवर्नमेंट इस्टेब्लिश की। उन्होंने आरोप लगाया कि इलेक्शन में धांधलीबाजी हुई है। बाद में एग्रीमेंट साइन हो गया अशरफ गनी और अब्दुल्ला अब्दुल्ला के बीच। अब अफगान गवर्नमेंट की तरफ से अब्दुल्ला अब्दुल्ला तालिबान के साथ बातचीत कर रहे हैं और अशरफ गनी के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, यानी अफगानिस्तान के अभी जो वाइस प्रेसिडेंट हैं अमरुल्ला सालेम, ये देखो बहुत ज़्यादा एंटी तालिबान हैं। तो मतलब अफगान गवर्नमेंट भी डिवाइडेड है। ऐसी सिचुएशन में कैसे तालिबान के साथ बातचीत हो सकती है स्ट्रॉन्ग टर्म्स पर, मतलब बैकफुट पर बातचीत करेगी ना अभी तो अफगान सरकार। तालिबान अपनी बात मनवाने की कोशिश करेगा, वायलेंस अभी भी जारी है। तो कंक्लूजन में देखो यही कहा जाता है, सबसे पहले तो सीज फायर साइन होना चाहिए। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन तो चला जाएगा, अब बाइडन जब प्रेसिडेंट बनेंगे तो उनको सेल्फ रिफ्लेक्शन की आवश्यकता है। क्या इस प्रकार से बातचीत होगी अफगान गवर्नमेंट की तालिबान के साथ? क्योंकि देखो यूएसए ने एक प्रकार से अफगान गवर्नमेंट को मजबूर किया तालिबान के साथ बातचीत के लिए। अफगान गवर्नमेंट के पहले अपने काफी कंसर्न्स थे। तो क्या ऐसा ही चलता रहेगा कि वायलेंस चलता रहेगा और अपने इश्यूज पर तालिबान सिर्फ बातचीत करेगा अफगान गवर्नमेंट के साथ? ऐसे तो देखो 2001 के बाद जब से तालिबान सत्ता से गया है, जितना कुछ अचीव किया गया है जनता के लिए, जितने राइट्स जनता के लिए आए हैं पिछले 20 सालों में, वो सारे चले जाएंगे। तो तालिबान के टर्म्स पर सिर्फ बातचीत नहीं होनी चाहिए, ऐसे तो प्रोग्रेस नहीं आ सकेगी अफगानिस्तान में, मतलब ऐसे तो पीस अफगानिस्तान में नहीं इस्टेब्लिश हो सकेगी। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया अफगानिस्तान में पीस इस्टेब्लिश करने से संबंधित। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। आज हमने तीन इश्यूज डिटेल से डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.